हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में आपके साथ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ। टाटा स्टील में junior engineer trainee जेट का जो वैकेंसी है वो आ चुका है। तो जो लोग भी डिप्लोमा बीटेक अपने फाइनल ईयर्स में भी है वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसमें आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। एज लिमिट एक जनवरी 1999 से लेकर के एक जनवरी 2007 तक का बीच में है for general student. S T S C को वन ईयर का रिलैक्सेशन मिला है, उनका एक जनवरी 1996 से वन एक जनवरी दो आपका 2007 तक अगर है तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो क्राइटेरिया है वो आपका बेसिकली डिप्लोमा वाले भी भरते हैं, आपको पता ही होगा, और बीटेक वाले भी भर सकते हैं, ठीक है। फाइनल ईयर में है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, पास आउट भी भर सकते हैं। थ्री इयर्स डिप्लोमा होना चाहिए, अगर आप बीटेक के हैं तो फोर इयर्स होना चाहिए। तो ये है आपका क्राइटेरिया। एज लिमिट मैंने आपको बता दिया। जो लास्ट डेट है वो आपका भरने का जनवरी में ही है, सोलह जनवरी है I think. तो आप इस टाइम लिमिट में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, बहुत सारे लोग वेट कर रहे थे junior engineer trainee का वैकेंसी कब आएगा, ठीक है। सारा ब्रांच अगर बात करें तो इसमें आपका जो है mechanical, electrical, electronics, mechatronics, metallurgy, ceramic, civil, ठीक है, बहुत सारे ब्रांचेस है। आप अगर डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए, वहाँ पे मैंने आपको पीडीएफ प्रोवाइड मैं आपको वहाँ करा दे रहा हूँ अभी, ठीक है। और अप्लाई कैसे करना है तो टाटा स्टील करियर जो वेबसाइट है आप उस पर जाएंगे, ठीक है, वहीं से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जब सबसे ज़्यादा खास बात है, झारखंड वाले के लिए भी आया हुआ है, प्लस पैन इंडिया के लिए भी है ये, ठीक है। तो अलग-अलग एडवर्टीजमेंट आपको दिख जाएगा वेबसाइट पे जाएंगे तब, ठीक है। तो पूरे इंडिया से भी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से हो। और झारखंड के लिए स्पेशल निकाला गया है, ठीक है, जिसमें झारखंड का डोमिसाइल मांगा गया है। और आप अदर अगर किसी स्टेट से हैं तो पैन इंडिया वाला जो एडवर्टीजमेंट है उस लिंक से आप अप्लाई करिए, और उस रिस्पेक्टिव स्टेट का आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक क्राइटेरिया है। सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट मार्क्स है मिनिमम फॉर मेल जनरल, और गर्ल्स के लिए तो और कम ही है, फिफ्टी फाइव परसेंट है। तो आप उस एडवर्टीजमेंट को पढ़िए। The main thing is that the form has been released, so you must check it now. इसका लास्ट डेट है उन्नीस जनवरी को, और आपका जो एग्ज़ाम लिया जाएगा रिटर्न ऑनलाइन सेंटर बेस्ड, वो आपका फरवरी अठारह को है, ठीक है। अठारह फरवरी को आपका ऑनलाइन रिटर्न एग्ज़ाम होगा, जिसका एडमिट कार्ड आपको फरवरी बारह को बता मतलब रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो आप बारह तारीख से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, और जो भी सेंटर आपको मिला है आप उसका पता करके आप एग्ज़ाम अठारह को देंगे, ठीक है। और मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि जिन लोगों को नहीं पता, वैसे सबको पता ही है कि jet kya hy. तो junior engineer trainee जो है वो इसमें आप एक साल के लिए आपको कंपनी ट्रेनिंग, ट्रेनिंग पीरियड में रखती है, ठीक है, जिसका स्टाइपेंड आपको मिलेगा सोलह हज़ार पाँच सौ, ठीक है, कुछ रुपए। तो ये आपका पर मंथ रहेगा। और एक साल के जब आपका ये ट्रेनिंग कंप्लीट होता है तो उसके बाद आप कंपनी में परमानेंट कर दिए जाते हैं। टाटा स्टील में जो टाटा स्टील का अदर प्लांट्स आप उसमें भी भेजे जा सकते हैं, मोस्टली जमशेदपुर, कलिंगानगर, मेरा मंडली, इन सब में। और आप ये भी जानते हैं कि कंपनी जो टाटा स्टील की सब्सिडियरीज थी वो सब सारा एक में मर्ज हो गया है, जैसे Tata tin plate, Tata steel long products limited, ठीक है, इस तरह से जो भी सब्सिडियरी है सब मर्ज हुआ है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको इन सब सब्सिडियरी में भी प्लेस्ड कर दिया जाए, लेकिन ज़्यादा चांस है आपका मेरा मंडली कलिंगानगर। ओके, तो ये इन्फॉर्मेशन जो था वो मैं आपको देना चाहता था, जो यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। और अगर आपको और भी कोई क्वेरीज वगैरह रहता है टेलीग्राम पे आप डायरेक्ट कमेंट करके मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। ओके, मैसेज कैसे करेंगे तो टेलीग्राम का जो चैनल है हमारा Pathshala Club Jsr के नाम से ही है, आप उसको टेलीग्राम पे सर्च करेंगे, आप उसको ज्वाइन करिएगा। जो मटेरियल्स है, स्टडी मटेरियल्स, वो सारा उस ग्रुप में ऑलरेडी डाला हुआ है, और भी कुछ कुछ मैं आपको वहाँ प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। और ठीक है, आप लोग प्रिपरेशन करिए। ओके, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.